दोस्तों नमस्कार, आपका अपना ही चैनल CTET Raja में आपका स्वागत है। इससे पहले का एक वीडियो क्वेश्चन आंसर का सीरीज़ में जाके देखें, यहाँ ये हम लोगों ने कंप्लीट किया था। कंप्लीट करके यहाँ से कुछ क्वेश्चन सॉर्ट आउट किए थे। आज का वीडियो जी हाँ पूरे बर्ड्स के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे कंप्लीट कर, यहाँ कुछ क्वेश्चंस जो रिपीटेड थे उन्हें भी हम लोगों ने कंप्लीट किया था। आज क्वेश्चन आंसर का सेकेंड वीडियो है, जी हाँ, जो कि बार बार CTET में इनके बारे में क्वेश्चंस आता है। जी हाँ, जानवरों के बारे में और हाथी के बारे में। जी हाँ, आज शुरू करते हैं हाथियों की विशेषता। हाथी झुंड में रहते हैं। जी हाँ, एक बड़ा हाथी एक सौ किलोग्राम से ज़्यादा पत्तियाँ खाती है। हमेशा याद रखेंगे, जब पत्तियाँ की बात आए तो सौ किलोग्राम और तीन महीने का हाथी का वज़न पूछे तो 200 किलोग्राम। वज़न 200 किलोग्राम, खाती है 100 किलोग्राम, इतना सा याद रखेंगे आप। हाथी केवल दो से चार घंटा सोते हैं। बुजुर्ग हथिनी ही झुंड का नेता होता है। नेता कौन होता है? बुजुर्ग हथनी। जी हाँ, झुंड का नेता होता है। यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर में ये झुंड है, इसमें जो बुजुर्ग हाथी है वही उनका नेता है। अब कुछ और देखते हैं हाथी के बारे में। इस झुंड में 10 से 12 बच्चे ही झुंड में रहते हैं। जी हाँ, मात्र 10 से 12 बच्चे ही रहते हैं। हाथी 14 से 15 साल तक आयु में झुंड में रहते हैं, फिर वो झुंड छोड़ के चले जाते हैं। एक तो 10 से 12 बच्चे रहते हैं और 14 से 15 साल तक इस झुंड में रहते हैं और झुंड को छोड़ के चले जाते हैं। तीन महीने के हाथी का बच्चे का वजन 200 किलोग्राम। फिर से मैं नोट करा दूं, खाते हैं 100 किलोग्राम और वज़न है 200 किलोग्राम। जी हाँ, और 10 से 12 हाथी झुंड में रहती है। हथनी झुंड के नेता होती है और 14-15 साल तक ही झुंड में रहते हैं, फिर झुंड छोड़ के चले जाते हैं। एक टॉपिक और है कि हाथियों को कीचड़ में खेलना इसलिए पसंद है क्योंकि उन्हें ठंडक मिलती है और बड़े-बड़े कान जो है उनके पंख हवा देने के काम आती हैं। हाथी को केले बहुत पसंद है। हाथी को पसीना नहीं आता है। वह पृथ्वी स्थल से सबसे बड़े, पृथ्वी स्थल के सबसे बड़े स्तनधारी भी हैं और उन्हें पसीना नहीं आता है हाथी को। अब देखिए सांप जो बार बार CTET में रिपीट होता है, सांप। जी हाँ, भारत में केवल चार जहरीले सांप हैं, नाग, कैरत, दुबैया और अफाई, चार ही सांप है। एनसीईआरटी में यही दिया है और इसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस और आंसर भी किसी के अकॉर्डिंग आपको देना है। चार तरह के ये सांप है जो आप पिक्चर में देख सकते हैं। आगे कुछ सांप से कुछ इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, सांप काटने की दवा सीरम के, सीरम, सांप काटने की दवा जो है वो सीरम है और ये सांप के जहर से ही बनता है। क्या है? सांप काटने की दवा सीरम है और ये सांप के जहर से ही बनता है, याद रखेंगे। दो क्वेश्चंस में आपको कंफ्यूज करेगा इसी के साथ साथ, मलेरिया सिनकोना का छाल से और सांप सीरम से, सौ से सांप सौ से सीरम, इसी जगह पे कंफ्यूज करते हैं। इसी में ऑप्शन में आपको सिनकोना का छाल दे दिया जाएगा और आपने कहीं ना कहीं इससे दवाई सिनकोना का छाल कहीं ना कहीं आपने पढ़ा होगा और आप जाके उसी पर टिक मार के आ जाते हैं। सौ से सांप सौ से serum, this is the trick of CTET Raja. यहाँ पे ट्रिकी वे में आपका सारा वीडियो है, जाके देखिए। जिन प्याजे का भी ट्रिकी वे में है, प्लेलिस्ट में जाए और बने रहें।
सांप के दो खोखले दांत होते हैं दोस्तों, याद रखेंगे दो। आपको पता प्राइवेट पब्लिकेशन में चार दांत दिए हैं और बच्चे चार दांत मार के आ जाते नहीं। सांप के दो खोखले दांत होते हैं जिनके द्वारा वह जहर छोड़ते हैं। सांप के बाहर कान नहीं होते हैं, जमीन पर जो कंपन होता है उन्हीं से वो सुनते हैं। सांप के दांत नुकीले होते हैं लेकिन वो भोजन को चपा चबाते नहीं है, निगल जाते हैं सांप के दांत। जी हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं दो नुकीले दांत होते हैं। दांत कितने? तो दो ही होते हैं और वो चिबाते नहीं, निगल जाते हैं। जी हाँ, आगे नेक्स्ट, अब गिलहरी के बारे में। गिलहरी दांत हमेशा बढ़ते, उनका जो दांत है गिलहरी का हमेशा ये बढ़ते रहते हैं, लेकिन घिसते हैं तथा कुतर कुतरने से वो छोटे हो जाते हैं। ये जो है ना एनी टाइम उनका दांत काफ़ी ज़्यादा बढ़ता रहता है गिलहरी का, लेकिन ये इतना चिबाते हैं इससे वो दांत घिस जाते हैं और नॉर्मल रहता है, वरना इतना बड़े दांत गिलहरी से बड़ा दांत ही हो जाएगा। जी हाँ, अब स्लॉथ भाई साहब सबसे आलसी भाई साहब है स्लॉथ। स्लॉथ भालू जैसा जानवर है, ये सत्रह घंटा सोता है, यह चालीस वर्ष तक जीता भी है और पूरे ज़िंदगी में आठ पेड़ों में यानी कि पाँच पाँच साल करके ये बिता देते हैं। और ये स्लॉथ भाई साहब ये आलसी इसलिए है कि पूरे सप्ताह में ये एक बार नीचे उतरते हैं शौच के लिए। जी हाँ, और देखते बाघ बार बार रिपीट होता है क्वेश्चन सीटेड में। बाघ अपने शिकार का सही पता हवा द्वारा मूछों का कंपन से नाप लेते हैं। जी हाँ, मूछों से ये नाप लेते हैं कि इनका शिकार जो है कहाँ पे है, उनके जो हवा आ रहे हैं, हवा जो शिकार का जो हवा आती है उनका मूछों में कंपन होने लगती है। जी हाँ, इससे अंधेरे में रास्ता ढूंढने में उन्हें मदद मिलता है। बाघ मूत्र और गंध द्वारा बाघ को पहचान लेते हैं। जी हाँ, मतलब बाघ का जो मलमूत्र गंध है उनसे वो पहचान लेते हैं ये इनका इलाका है, ये इनका इलाका है। जी हाँ, टाइगर भाई साहब इतने तेज होते हैं। अब देखिए बाघ की कुछ विशेषता है। विशेषता क्या है? बाघ को गुर्राना तीन किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है। बाघ अंधेरे में हमसे छः गुना ज़्यादा बेहतर देख सकते हैं। ये इनका देखिए कैसे गुर्रा रहे हैं और अंधेरे में कितना दूर तक देखते हैं। जी हाँ, पिक के साथ मैं इसलिए करा रहा हूँ कि आपको रिकॉल हो दोस्तों। रेशम की कीटें, जी हाँ रिपीटेड क्वेश्चन है। रेशम की कीटें अपने मादा को कई किलोमीटर दूर से पहचान लेते हैं। रीजंस क्या है? ये कुछ गंध छोड़ते हैं, ये रेशम के कीटे जो दूर से भी इन्हें पहचान लेते हैं गंध से ही। अब महत्वपूर्ण कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको देखते हैं। पंछियों के पंख उड़ने में और सर्दी गर्मी से बचने हेतु रूपांतरित होते, चेंज होता है। पंछियों के चोंच में दांत नहीं होती है, चोंच में। पंछियों में मूत्राशय नहीं होती है, ये प्रवास पर जाते हैं तथा यह समतापी प्राणी, प्राणी है। अब मूत्राशय नहीं होते हैं इसलिए डायरेक्ट वे में छत के ऊपर से ये कर देते हैं, स्टोर नहीं कर पाते। पंछियों के हृदय में चार कोष्ठ होते हैं, ये आया हुआ है। पंछी के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? चार कोष्ठ होते हैं। गोरैया, फाख्ता, शकरखोड़ा जोड़े में रहते हैं, ये अपना घोंसला खुद बनाते हैं। जी हाँ, ईमू, कीवी, पेंगुइन, रिया एवं शुतुरमुर्ग ये उड़ने वाले पक्षी नहीं हैं। केवल अंडे देने वाले के लिए, माने केवल अंडे देने के लिए ही पक्षियाँ घोंसले बनाते हैं। और इनका अगर मंथ भी पूछा जाए तो अप्रैल मंथ। पक्षियाँ घोंसला क्यों बनाते हैं? सिर्फ अंडे देने के लिए। जी हाँ, अब कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक, पक्षियों की हड्डी खोखली होती है, उनमें हवा भरी हुई होती है। जी हाँ, पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पे एक साथ देख सकता है। जी हाँ, जी हाँ, एक ही समय में दो अलग-अलग चीज़ों पे नज़र डाल सकता है। पक्षी देखने हेतु अपने गर्दन को ज़्यादा घुमाते हैं क्योंकि उनकी आंखों की पुतलियाँ जो है वो घूम नहीं सकती है, इसलिए वो गर्दन को घुमाते हैं। चील, बाज और गिद्ध हमसे चार गुना दूर देख पाते हैं, याद रखेंगे। चील, बाज और गिद्ध मानव से, इंसानों से चार गुना ज़्यादा देख पाते हैं। रात में जागने वाला जो इंसान है, जानवर है, वो हमेशा ब्लैक एंड वाइट, सफ़ेद और काला ही देखता है। ये CTET में आया हुआ क्वेश्चन, रिपीटेड क्वेश्चन और एनसीईआरटी का इम्पोर्टेंट नोट्स है ये दोस्तों। एनसीईआरटी से ही ये नोट्स बनाया गया डिजिटल कंटेंट आपके लिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर करें और प्लेलिस्ट में जाके हमारा फुल CTET का फुल प्रिपरेशन कोर्स जरूर देखें। इस बार का CTET, CTET राजा का टीम आपके साथ है, आपका एक एक चीज़ यहाँ पे कराया जाएगा। अब देखते हैं पक्षियों के बारे में। कान सुनने में मदद करते हैं। पक्षी, मेढक, छिपकली, मगरमच्छ के भी कान होते हैं लेकिन दिखाई नहीं देते हैं। एक थोड़ा सा छेद जैसा कान होता है, छोटा सा छेद जैसा ही होता है और हमें दिखाई नहीं देता, कान तो होते ही हैं। अच्छा, अंडे देने वाले जीव अंडे कहलाते हैं, जैसे कि मछली, मेढक, सरीसृप और पक्षी। इन जीवों का कान दिखाई नहीं देते हैं और शरीर पे बाल नहीं होते हैं। इन द सेंस कहने का मतलब ये है, जिनका कान बाहर और त्वचा पे बाल नहीं होते हैं वो अंडे देते हैं, जिनका कान होते हैं और त्वचा पे बाल होता है वो बच्चे देते हैं। जी हाँ, बच्चे देने वाले जीव जरायु कहलाते हैं, जैसे कि स्तनधारी, इनके कान दिखाई देते हैं तो शरीर पे बाल भी होते हैं। जिनका कान बाहर है और त्वचा पे बाल है वो बच्चे देंगे, जैसे गाय, गाय बच्चे देती है। आगे कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक, गाय, गाय आ ही गई गाय। गाय के आगे के दांत छोटी, पीछे की बड़े चपटे होते हैं। बिल्ली के दांत नुकीले, मांस फाड़ने हेतु प्रयोग में आता है। कंगारू चूहा कभी पानी नहीं पीता है, चूहा कभी पानी नहीं पिएगा और कंगारू भी नहीं पीता है। छिपकली, मेढक सिर्फ सर्दी में बचने हेतु शीत निद्रा में चले जाते हैं। छिपकली को देखेंगे जाड़े में चार पाँच महीना आपके घर में दिखाई ही नहीं देगा, वो एक लंबे छुट्टी में चले जाते हैं, हॉलीडे में। गाय सोता है चार घंटा, अजगर अठारह घंटा, जिराफ दो घंटा, बिल्ली बारह घंटा, हाथी चार घंटा और शेर आठ घंटा सोता है। जी हाँ, नेक्स्ट कुछ लेंगे इम्पोर्टेंट।
ये CTET का आया हुआ क्वेश्चन है, सांपों को नचाने वाले को कालबेलिया कहते हैं। कालबेलिया लोग सांपों के डंक के निशान से ही जान लेते हैं किस किस सांपों ने काटा, इतने एक्सपीरियंस होल्डर होते हैं। कालबेलिया लोग बेटी के शादी में भी सांप को गिफ्ट करते हैं। जी हाँ, मैं नागिन तू सपेरा, जी हाँ, इस तरह से। दोस्तों अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन लेंगे और इसे हम शॉर्ट आउट करेंगे। किस पशु के विषय में नीचे दिए गए विवरण को पढ़िए और उन पशु को पहचानिए। यह भालू जैसा दिखता है पर भालू नहीं। यह दिन भर सत्रह घंटे वृक्षों में शाखाओं में उल्टे लटक के सोते हैं। यह जिस वृक्ष पे रहता है उसकी पत्तियां खाता है और यह लगभग 40 वर्षों तक जीवित रहता है और पूरे 40 वर्षों तक यह पांच पेड़ों में आठ पेड़ों में पाँच पाँच साल करके इंड करता है और सप्ताह में एक दिन शौच के लिए उतरता है। ये कौन है भाई साहब? ये भाई साहब हमारे स्लॉथ। ये आया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों, ये हमने बनाया नहीं, CTET में आ चुका क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे दोस्तों। मैं क्वेश्चन इसलिए ले रहा हूँ कि आपको रिकॉल हो जाए और आपको एक ही बार में आपका क्वेश्चन सेट हो जाए माइंड में। नीचे दिए गए जीवों के समूह में से किनकी दृष्टि श्रेष्ठ होती है तथा वह मानव की तुलना में चार गुना अधिक दूर तक वस्तुओं को देख सकता है? मधुमक्खी, मच्छर, तितली, इनकी तो आँख ही बहुत छोटी होंगे, देखेंगे क्या। बाघ, तेंदुआ, सांप, सांप जी, सांप, रेशम कीट, छिपकली, चील, बाज और गिद्ध हमसे चार गुना ज़्यादा देख सकते हैं। और एक क्वेश्चन ये भी है, जानवर हमेशा रात को काला, ब्लैक एंड वाइट, जानवर ब्लैक एंड वाइट देखते हैं। अच्छा, और देखिए, जानवरों में कान के आकार का संबंध किन चीज़ों से होता है? कान का आकार जो है जानवरों का किन चीज़ों से होगा? शरीर की वजन से, शरीर सुनने की शक्ति से, शरीर की लंबाई से या शरीर के रंग से? कान का जो साइज है वो सुनने की शक्ति पे डिपेंड करता है दोस्तों जानवरों का। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन लेंगे। पक्षी अपने गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका कारण है कि पक्षियों की आंखें की पुतली घूम नहीं सकती है, पक्षियों की छो, छोटी छोटी आंखें दोस्तों पुतलियाँ घूम नहीं सकती हैं, इसी वजह से वो गर्दन को घुमाते हैं। और एक क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, पूरा गर्दन घुमाने वाली पक्षी उल्लू है और 360 डिग्री तक उल्लू घुमा पाएगी। और अगर झटका और आगे पीछे शब्द का यूज़ अगर होता है, एग्जामिनर ने कर दिया झटके से और गर्दन को आगे पीछे करने वाली पक्षी मैना होती है। हमेशा याद रखेंगे, CTET इसी जगह पे कंफ्यूज करता है आपको। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे दोस्तों। रात में जागने वाला जानवर हर चीज़ को क्या देखेगा? केवल सफ़ेद और केवल सफ़ेद और काली दिखेगा। जी हाँ, ओनली। क्वेश्चन नंबर सिक्स लेंगे दोस्तों। निम्नलिखित में से किस जीव के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में घूम जाता है? जी हाँ, ये अलग-अलग दिशाओं में घूम जाता है और शिकारी को हवा के कंपन से पहचान लेते हैं अपनी मूंछों के द्वारा, वो होता है दोस्तों बाघ। जी हाँ दोस्तों, बाघ। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा अपनी मादा साथी साथी केवल उसके गंध से कई किलोमीटर दूर से पहचान लेता है? तो मादा हाथी अगर इसकी बात करें, सॉरी मादा साथी की, निम्नलिखित में से कौन सा अपना मादा साथी केवल उसकी गंध से कई किलोमीटर दूर से ही पहचान सकता है? वो है रेशम का कीड़ा। जी हाँ दोस्तों, रेशम का कीड़ा। ये सारा सीटेट में आया हुआ क्वेश्चन है। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में स्कूल जाने का संसाधन, इस पे अपन वीडियो करेंगे, क्लास करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस बन रहे हैं कहाँ पे क्या है ये इसको भी कंप्लीट करेंगे। बने रहे दोस्तों हमारे साथ। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।